दोस्तों हम आर साथ बने रहे हम आपको घुमाते हैं आथ शेक जायत फेस्टिवल जो कि अबुधावी में अलवत्वा में हो रहा है अभी कुछ दिन ही पहले शुरू हुआ है तो लेट्स कंटिनू बिलते हैं फिर फेस्टिवल में मैं आकिब आपके साथ लेकर आएं आपको शेक जायत फेस्टिवल जो कि अबुधावी में अबुधावी सीटी से में सीटी से थर्टी फाइफ किलोमीटर दूर है आप सीदे रास्ते आ सकते हैं वत्बा की साइट पन्यास के आगे पड़ता है वत्बा और आपको देखने के में लगा शेक जायत फेस्टिवल यहां पर मवजूद हमारे साथ बहुत से लोग जो फुल टाम इंज्वाइब कर रहे हैं मज़े ले रहे हैं इस जागा के मज़े ले रहे हैं तमाम चीजे एंज्वाइब जूले हैं खानी की वराइटिया है तरह तरह के पवेलियंस बच्चों के खेलने की जगह मौजूद है काफी लोग आया हुए है और इसका मात्र टिकट 10 रुपए 10 रुपए में आप इंज्वाइब कर सकते हैं तमाम तरह के जूले हैं खाने की चीजे बहतरीन चीजे आपको मिलेंगी जैसा कि यहां की फेवरेट अर्बीयों की जो स बच्चों के खिलने के लिए पूरा इंतजाम किया गया इस वीकेंड अगर आप भूमना चाहते हैं तो यू केंड़ेंगी तरफ लेंगे जिसका नाम है चाइना टाउन पविलियन जो की बहुत ही खुबसूरत तरीके से बनाया गया है इसके चारों तरफ ऐसी लाइटनिं कही नहीं चाइना में आगए हैं अभी हम मोजूद है चाइना टाउन में और हमारे सामने तरह तरह की खाने पीने की चीज़े मौजूद हैं सामने चीज़े हैं हमारे हो डिंक्स व Alright dhinto coffee खी इतनी चीजे नजर आएंगी आपर खेलने कूदने के साथ काने पीने के साथ बच्चे रोते हुए भी नजर आएंगे आपको वह तो बहुत ही कॉमन सी चीजे वह तो हर जिगा होता है और इसके साथ यहां पर तरह तरह के जो हमारे गिफ्टिंग सेंटर्स हैं उनको भी बनाया गया है जूले वगरा भी रखे गया है चारो तरफ और जूलों के साथ उनको बच्चों का पूरा इंटेटेनिन का ख्याल रखा हो गया हमारे पास कुछ चीजे जो हैं पर सेल पर लगी हुई है उनको भी दिखा सकते हैं आपको क कि चारो तरफ बच्चे उनसे भी नजार आ रहे हैं यहां पर और उनके साथ साथ हम भी चाइना की टाउन की तरफ चल रहे हैं कि उदर और और भी शोज वगयर हमारे साथ मोजूद हैं यहां पर शोज चल रहे हैं जिसका नाम रखा गया है कुम करके है नाम है रखा गया शेक्षाइद कि फिस्टीवल के माई जोनकर नाम रखा गया जहाँ पेघसे स्जान के प्रफॉम्हें सो रहे हैं जोक्त परफॉर्मेंस हो रहे जोक्त परफॉर्मार्थ जोरे हैं और तरह मां ज़ुख जोह racist इन सब चीजों की जरूरते भी लोगों को है कि हाँ शायद वीकेंड पर निकलें फिर अपने बच्चों के साथ घूमने फिरने का भी ख्याल रखा गया है और तरह सरे से यहां पर लाइटनिंग का भी देखा देखा तो बहुत अच्छा ख्याल रखा गया और एक दूसरी च आइट के साथ बेतरीन खुबसूरत सा नजारा है और यहां पर टर्किश भी बहुत ही खुबसूरत रेस्टोरेंट्स भी हैं जिसमें दबाली करके भी हैं आपर साथ मौजूद है चाइना के एक बेतरीन पविलिंस में जहां पर लोग काफी सारे लोग मौजूद है और ख आप खरीदारी भी कर सकते हैं यह पर आके और यहां पर भी इत्रीन शॉल्स कपड़े ने ठंडक के कपड़े बच ओके चारू तरफ लगे ओए और उनके साथ-साथ बहतरी इन चीजों के साथ-साथ आपको और भी चीजे जैसे खाने पीने की चीजे हैं ड्राइफ रूट्स वगरा भी हैं आपर जातातर विमेंस ही के लिए भी कपड़े रखे गया हुए हैं और जातातर उनके हिसाब से बनाए गया है ये पूरा चाइन मिलेंगे आपको ड्राइफ रूट्स वगरा भी बीलेंगे प्रनाइट वेर शूट्स वगरा फिर उसके साथ-साथ-साथ आपको लीडी के जो सामान से जादा रखे गया वों भी मिल या प्रस वालेट भी रखा गया हुआ है बहुत तरीके से सजाएगा हुआध गया फरन पूरी परचेशिंग के साथ आते हैं आदमी आराम से करते हैं आए हम आपको ले चलते हैं जो हमारा शेक्जायत फेस्टिबल में एक और जगा जो पविलियन बनाया गया है उसका नाम उजबिकिस्तान है और बहुती बहुती ब्यूटिफुल पविलियन है और इस तरह से लो सकता है फिर से एक और पविलियन दिखा रहा हूं जिसका नाम है रशियन पविलियन जो यहां पर बनाया गया है बेतरी तरह से दर्शाया गया है चारों तरफ आपको हर चीज देखने की मिलती है आपको और तरह कि लोग मौजूद हैं यहां पर खरीदारी करते हुए नज है वहां कि जो में सुमिनियर्स वगरा है वो रखी गई हुई है और बेहतरीन चीज़े यही है कि हाँ आप आया इंजॉय करें और खरीदें बेहतरीन तरीके से यहां पर देख सकते हैं गल्फ कंट्रीज के पविलियन मौजूद है उसके साथ साथ तुनीशिया का भी पव आपको अपर पिसकते हैं जो एक बहुतरीन तरह से प्रमोट किया जा रहा है थैंगाड ऊसके साथ-साथ-साथ आपको तमाम लोग यहां पर खेलते घूमते और उसके साथ-साथ-साथ गल्फ कंट्षी सामने ही कि तरफ है उसके बाद में भी गल्फ कंट्रीज कर पर विलि इनके तरफ से और आप अपने बच्चों के साथ आ सकते हैं और देख सकते हैं कि चारों तरफ मौजूद यहां पर पब्लिक अपने उनर्वन लोगों के साथ इंज्वाइ करती हुई सामने से नजर आ रहे हैं और आपको दिख रहा है यहां पर खाने पीने की चीज़ बहुत सिर्फ अबुधाबी सिटी से 35-45 किलो मीटर दूर अलेंड रोड पे साउथ वत्बा बोलते हैं इस जगा को जो शेक जायद फेस्टिवल के नाम से मशूर है यह करीबन तीन महने तक चलती है इसकी ओपनिंग अभी एक हफते पहले ही हुई है और इसके साथ हम आपे यहां हैंग तमाम तरह की नर्सरीज वोगएरा बनाए गही हैं यहां पर अच्छी हैं इन चीजों के बाद बता कि आपको नपर सारे पाविलएन मिलेंगे कई कंट्री में हैं कि में Camus के इमराध के पाविलूर fistान अफग BROWN फाफिस्तान एट में चेयाथ ही कर आप बच्छों के नेशनल डे आ रहा है तो हो सकता है और भी चीज़े आने के लिए यहां पर मिलेंगी आपको दोस्तों हो उनको एक जिगाह और ले चलते हैं जिसका नाव है हंटेड मेंशन यहां पर बहुत खुबसूरत बनाया हुआ डार्क रूम, रियलिस्टिक हॉरर इसकेप गेम्स के साथ मौझूद है और आपको देखने में कितना खुबसूरत दिख रहा है यह जो नजारा है यहां पर बच्चे भी मौझूद है खेलते में नजार आ रहा है और लाइन लगाते हुए नजारा है कि टिकेट्स के लिए शायद अवेलबल नहीं है लेकिन हाँ फिलहाल के लिए जादातर लोग आ रहे हैं देखने के लिए मज़ा एंजुआए कर रहे हैं बच्चे भी एंजुआए कर रहे हैं यहां पर तो आप भी ज़रूर आए हैं और देखी तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लाइटनिंग का कितना बड़े अंतिजाम किया गिया है म्यूजिक फेस्टिबल की तरह पूरा चेखजाद फेस्टिबल को सटाया गया है चारों तरफ से ही म्यूजिक लाइटनिंग वगरा बेतरीन वाटर शोक्स ही ए गया है और आप देख सकते हैं किस तरह से यहां पर फॉबलिक अपना खरे हो के… मज़ेदार इंतजाम केसाथ मज़ा ले रही है काने पीने के साथ मज़ा ले रही है बेतरीन फूड है बेतरीन जगा है घुमने के लिए और सबसे मज़ेदार चीज़े यहाँ पर लोकालिटी बहुत अच्छी बनाई हुग गई है यहाँ पर चारो तरफ पवेलियंस के मज़ेद बताए गए हुए है और उसके साथ साथ लोग यहाँ पर आके खरिदारी करते ह है और उसके साथ साथ है आपर वाटर शो म्यूजिक सोल के साथ साथ तीनों चीज़े भी बटाए गई है और चारो तरफ आपको पर्ब्लिक ज्यादा तर यहाँ पर यहीं दिखेंगे कि आपको को बैठे हुए है को घड़े होके देख रहें के इंजुआए कर रहें वाट के दो से यह गुजारेश है दरखासते कि प्लीज एक बार जरूर आए आप शेक्जायद फेस्टिवल और घूमें अपने बच्चों फैमिली सब के साथ आप आए और बेहतरीन तरीके से खाने पीने रहने का और उसके साथ साथ आप फूड का भी हैं पर एक बात सब सब प्ले ग्राउंड्स मॉस्क वगरा भी रखे गई हैं साथ में और हम आप से अब अलविदा लेते हैं